Hello everyone and welcome to LEARN EVERYTHING. अगर आप पहली बार मेरे चैनल पर आए हैं तो Subscribe करें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें, क्योंकि आने वाली वीडियोस में मैं आपको पूरा एनसीईआरटी सिलेबस कराने वाली हूँ।
तो आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आई हूँ class 6 honeysuckle book का chapter 2 howthedogfoundhimselfanewmaster को। इस चैप्टर में बताया गया है कि कैसे एक डॉग को अपना मालिक मिला। तो चलिए बिना वक्त गवाए हम इस चैप्टर को स्टार्ट करते हैं। एक समय जो डॉग्स थे वो अपने खुद के मालिक हुआ करते थे और जैसे वुल्फ्स आज़ादी से रहते थे वैसे ही वो भी आज़ादी से रहते थे, जब तक कि एक ऐसा डॉग पैदा नहीं हुआ जो जीने के इस तरीके से बिल्कुल भी खुश नहीं था। और वो खुश क्यों नहीं था? क्योंकि वो बीमार था और भोजन की तलाश में इधर-उधर घूमकर वो परेशान था और जो जानवर उससे ज़्यादा शक्तिशाली थे वो उनसे डरकर भी परेशान था। अब उसने इस बात पर सोचा और फैसला किया कि उसके लिए सबसे अच्छा रास्ता यही है कि वो किसी एक ऐसे क्रिएचर यानी कि किसी ऐसे जीव का नौकर बन जाए जो इस धरती पर दूसरे सारे जीवों से सबसे ज़्यादा ताकतवर हो। और फिर वो जो है एक ऐसे ही मालिक के तलाश में निकल पड़ता है। फिर वो चलता गया और चलता गया और फिर वो अपने एक रिश्तेदार वुल्फ यानी कि भेड़िए से मिला, जो कि जितना डरावना था उतना ही ताकतवर भी था। फिर उस वुल्फ ने उससे पूछा कि डॉग तुम कहाँ जा रहे हो? तो डॉग ने कहा कि मैं किसी की तलाश कर रहा हूँ जिसके यहाँ मैं सर्विस यानी कि नौकरी कर सकूँ। फिर अचानक डॉग ने वुल्फ से कहा, तो वुल्फ क्या तुम मेरा मालिक बनना पसंद करोगे? तो भेड़िया उससे कहता है कि मुझे ऐसा कुछ नहीं दिख रहा है जिससे कि मैं मना करूं, तो चलो ठीक है, मैं तुम्हारा मालिक बन जाता हूं। और इस बात पर वो दोनों सहमत हो गए और फिर एक साथ चलने लग गए। इसके बाद वो चलते गए और चलते गए। तभी वुल्फ ने अपनी नाक उठाई और कुछ सूंघा और जल्दी से रास्ते को छोड़कर झाड़ियों में घुस गया और वहाँ से रेंगता हुआ जंगल में बहुत दूर तक चला गया। डॉग इस चीज़ को देखकर बहुत हैरान हो गया। फिर डॉग वुल्फ से पूछता है कि मास्टर आपके साथ क्या हुआ, आपको किस चीज़ ने डरा दिया? तो वुल्फ कहता है कि क्या तुम्हें दिखाई नहीं दिया कि वहाँ पर एक बियर है यानी कि भालू है और वो हम दोनों को खा सकता है, तुम्हें भी और मुझे भी। फिर डॉग ये चीज़ देखकर कि जो बियर है वो तो वुल्फ से भी ज़्यादा ताकतवर है, तो वो वुल्फ की नौकरी छोड़ने का फैसला करता है। और फिर डॉग जो है वो वुल्फ को छोड़कर बियर यानी कि भालू के पास चला जाता है। बियर के पास जाकर डॉग बियर से कहता है कि क्या आप मेरे मालिक बनेंगे? तो बियर इस बात पर जल्दी से सहमत हो जाता है और फिर वो डॉग से कहता है कि चलो एक गायों के झुंड को ढूंढते हैं।
मैं एक गाय को मारूंगा और फिर हम दोनों पेट भर के खाना खाएंगे। और फिर वो वहाँ से चले गए। फिर वो चलते गए और चलते गए और जल्दी ही उन्हें गायों का एक झुंड दिखा। अब जैसे ही वो उस झुंड के पास पहुंचने वाले थे, तभी वो एक डरावनी सी आवाज़ को सुनकर वहाँ पर रुक गए। और जो गाय थी वो ज़ोर ज़ोर से मूविंग की आवाज़ें यानी कि रंभाने की आवाज़ें निकालने लग गई और इधर-उधर सभी दिशाओं में भागने लग गई। ये देखकर बियर जो है एक पेड़ के पीछे छिप गया और वहाँ कुछ देखकर वो तेज़ी से भागकर गहरे जंगल में चला गया। अब डॉग बियर से पूछता है कि मुझे यहाँ पर क्यों आना पड़ा, तो बियर उसे जवाब देता है कि क्या तुमने देखा नहीं, वहाँ पर एक शेर था यानी कि लॉयन, जो पूरे जंगल पर राज करता है। तो डॉग कहता है ये लॉयन कौन है? तो बियर कहता है कि क्या तुम नहीं जानते हो इस पूरी पृथ्वी में सबसे ताकतवर जानवर कौन है? वो है लॉयन यानी कि शेर। तो डॉग कहता है तो ठीक है, गुड बाय बियर, क्योंकि मुझे तो एक ऐसा मास्टर चाहिए जो इस पूरी धरती पे सबसे ज़्यादा शक्तिशाली हो और उससे ज़्यादा शक्तिशाली कोई और ना हो। फिर डॉग वहाँ से चला जाता है और लॉयन से जाकर पूछता है कि क्या आप मेरे मालिक बनेंगे? तो लॉयन इस बात पर सहमत हो जाता है और फिर डॉग उसके साथ ही रहने लग जाता है और बहुत लंबे समय तक वो उसकी सेवा करते रहता है। डॉग के लिए ये एक बहुत ही अच्छी ज़िंदगी थी। उसके पास शिकायत करने के लिए कुछ भी नहीं था, क्योंकि जंगल में लॉयन से ज़्यादा ताकतवर कोई और जानवर नहीं था और किसी में भी इतनी हिम्मत नहीं थी कि वो डॉग को छू भी सके। तो किसी भी तरह से ऐसा कुछ नहीं था जिसकी वजह से डॉग जो है वो नाराज़ हो जाए। लेकिन एक दिन वो दोनों रास्ते पर जो सूनी चट्टानों के बीच से होकर जाता था, साथ-साथ चल रहे थे। तभी अचानक से शेर रुक जाता है और वो चुपके से जंगल की तरफ चला जाता है और अपने पैर को इतनी ज़ोर से मारता है कि वहाँ पर एक गड्ढा बन जाता है और फिर वो चुपके से पीछे होना शुरू हो जाता है। फिर डॉग चौंक कर उससे पूछता है कि मास्टर ये क्या था, क्या कुछ गलत हुआ है? क्योंकि उसे लगता था कि लॉयन जो है वो सबसे ज़्यादा ताकतवर जानवर है। तो लॉयन उससे कहता है कि मैंने सूंघा है कि कोई इंसान जो है वो यहाँ पर आ रहा है, अगर हमें बचना है तो ये अच्छा रहेगा कि हम यहाँ से भाग जाए, नहीं तो हम मुश्किल में फंस जाएंगे। तो फिर डॉग कहता है ओ तो ऐसा कुछ है, तो लॉयन मैं तुम्हें गुड बाय कहना चाहता हूँ, क्योंकि मुझे अपने लिए एक ऐसा मास्टर चाहिए जो इस पूरी पृथ्वी पर सबसे ज़्यादा ताकतवर हो। अब डॉग जो है वो इंसान के पास चला गया और उसके साथ ही रहने लग गया और उसकी वफादारी से सेवा करने लग गया। अब ये जो है वो बहुत पहले हुआ था, लेकिन आज के दिन भी डॉग इंसान का सबसे वफादार नौकर है और अब वो किसी और दूसरे मालिक को नहीं ढूंढ रहा है, क्योंकि उसको जो है पृथ्वी पर सबसे ताकतवर प्राणी मिल गया था। तो इस तरह से हमने देखा कि डॉग ने अलग-अलग जानवरों को अपना मालिक बनाते बनाते किस तरह से लास्ट में इंसान को अपना मालिक बनाया। तो इसी के साथ हमारी ये स्टोरी समाप्त होती है। धन्यवाद।